नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं Vocal News Shahdol. Anuppur के व्यापारी व युवा संघ की मांग विदेशी कंपनी अमेज़न को करे बैन। Anuppur जिले के व्यापारी वर्ग सहित युवाओं ने 2 दिसंबर को विदेशी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी अमेज़न को बैन किए जाने की मांग को लेकर अपर कलेक्टर सरोधन सिंह को ज्ञापन सौंपा है। दरअसल इन लोगों का आरोप है कि जिले व प्रदेश भर में दिन पर दिन बढ़ते जा रहे अपराधों के पीछे कहीं न कहीं अमेज़न कंपनी का हाथ है। साथ ही इनका मानना ये भी है कि वर्तमान में जो व्यापारी संघ के लोग हैं उन्हें बाजार में हो रहे नुकसान के पीछे भी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी अमेज़न का ही हाथ है, क्योंकि अब हर युवा बाजारों से नहीं बल्कि अपने मोबाइल फोन पर घर बैठे-बैठे सभी चीजों की होम डिलीवरी के साथ मंगवाता है, जिससे इनका धंधा अब ठप पड़ने लगा है। यही नहीं, इनका कहना ये भी है कि प्रदेश भर में जो नशीले पदार्थों की तस्करी की जा रही है उसमें भी अमेज़न कंपनी का ही योगदान है। युवा इस कंपनी से ऑनलाइन माध्यम से ड्रग्स, जहर और गांजा मंगवाते हैं, इसलिए तत्काल प्रभाव से इस कंपनी को ही बैन कर देना चाहिए। हाल ही में बड़े अपराधों की लिस्ट में अपराधियों द्वारा कई बार ऑनलाइन हथियार व नशीले पदार्थ मंगवाए गए हैं। विगत दिनों भिंड पुलिस द्वारा ऑनलाइन कंपनी अमेज़न द्वारा सप्लाई किया गया 20 किलो गांजा जब्त किया गया था, जिसमें दो लोग गिरफ्तार किए थे। जबलपुर में भी अपराधों की वृद्धि तेजी से हो रही है। ऐसा पता चला है कि वारदातों में ऑनलाइन माध्यम से चीनी चाकू मंगवाए गए हैं, जिनसे जिले में कई चाकू से वार करने के केस भी सामने आए हैं। इसी तरह इंदौर में भी एक पिता ने शिकायत में बताया कि उसके बेटे ने आत्महत्या करने के लिए ऑनलाइन जहर मंगवाया था, जो कि प्रदेश में आसानी से नहीं मिलता। अगर अमेज़न कंपनी द्वारा ऐसा किया जा रहा है तो इसके चलते कंपनी को ऐसे प्रोडक्ट्स पर, ऐसे प्रोडक्ट्स बेचने पर बैन लगाना चाहिए, ना कि कंपनी को ही बैन किया जाना चाहिए। इसके पीछे का कारण ये है कि अमेज़न जरूर एक विदेशी कंपनी है, किंतु इस कंपनी से जुड़े भारत के कई लोगों को इससे रोजगार मिलता है और ये कंपनी बैन कर दी जाएगी तो उसमें भारत का ही नुकसान होगा, क्योंकि कभी-कभी जो सामान आम जनता को स्थानीय स्तर पर नहीं मिल पाता है वो इसे सस्ते दामों पर यहाँ से खरीद सकते हैं। अंत में इसमें लोगों का ही फायदा हो रहा है। हालांकि अमेज़न कंपनी की तरक्की को देखकर कुछ स्थानीय स्तर पर काम करने वाले छोटे व्यापारियों को शायद ये बात रास नहीं आ रही है, तभी वे अमेज़न कंपनी को बैन करने में जुट गए हैं। ये बात पूरी तरह से माननीय है कि हाल ही में हुई कुछ वारदातों में इस कंपनी का नाम सामने आया है, उस पर जरूर भारतीय सरकार को सख्त कदम उठाने की आवश्यकता है, किंतु लोगों को अच्छी सर्विस भी इस कंपनी द्वारा प्रदान की जाती है, इस बात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक जरूर करें। धन्यवाद।